फिजियो थेरपी का कोई साइड एफेक्ट भी नहीं इसी है, इसकी मांग दिनों दिन बढ़ रही है। पोलियो, अस्थमा, सरजरी के बाद रहेबिलिटेशन, मांस्पेशियों और हड्डियों के रोग या दूसरी क्रॉनिक बीमारियों से उबरने में फिजियो थेरपी एहम भूमिका निभा रही है। लगभग हर मेडिकल सेंटर में फिजियो थेरपिस्ट अनिवारिया रूट से शामिल किये जा रही है। सिर्फ अस्पतालों में ही नहीं बलकी स्पोर्ट्स, आर्मी जैसी फीर में भी बतौर फिजियो थेरपिस्ट करिया बना सकते हैं। क्या है फिजियो थेरपी? फिजियो थेरपी चिकित्सा विज्ञान की एक शाखा है। फिजियो से मतलब है शरीर के बाहरी हिस्से का इलाज करना, वहीं दूसरी और थेरपी से मतलब है व्यायाम, इलेक्ट्रो थेरपी वा मसाज जैसी टेकनीक का सटेप बाई सटेप इस् लेकिन काम को लेकर विस्तार की संभावनाएं बहुत हैं। कोसे इस जिन में ले सकते हैं दाखिला। फिजियो थेरपी में आप डिप्लोमा, बैचलर, पीजी, एंफिल वा पीच डी तक के कोसे इसमें दाखिला ले सकते हैं। बैचलर लेवल के कोस को BPT यानी बैचलर आफ फिजियो थेरपी कहते हैं। कोस का डिउरेशन सामान्यता साड़े चार साल होता है। इसमें आखिरी छह महीने इंटर्शिप के होते हैं। MPT यानी Master of Physiotherapy, दो साल के इस कोर्स में आप समकक्ष विशाय से विशेश अगिता हासिल कर सकते हैं। इसमें Neurological Physiotherapy, Pediatric Physiotherapy, Sports Physiotherapy, Arthropedic Physiotherapy, Obstetric Physiotherapy, Post-Operative Physiotherapy, Cardiovascular Physiotherapy आदी में Specialization भी किया जा सकता है। Physiotherapy को सेस में Admission लेने के लिए आप Government वा Private दोनों में से College चुन सकते हैं। Government Collegeों में Admission लेने के लिए आपको State या Central Level के Entrance Exam qualify करने होंगे। Private Collegeों में कुछ College